दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, जी हां, आज से खुल रहे हैं स्कूल, इन चीजों पर रहेगी पाबंदी। दोस्तों, आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा के छात्र एक मार्च से स्कूल आएंगे, लेकिन पहले की तरह वे न तो प्रार्थना सभा में हिस्सा ले पाएंगे और न ही खेल के मैदान में जा पाएंगे। केवल इतना ही नहीं, बच्चे क्लास में भी अपने दोस्तों के साथ नहीं बैठ पाएंगे, क्योंकि उनके दोस्तों और उनके बीच की दूरी छह फीट की होगी। इसके लिए बाकायदा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग में विभाग ने गाइडलाइंस जारी कर दिया है। खबर है, दोबारा पंचायत चुनाव लड़ने की सोच रहे मुखियाओं के लिए जारी हुई गाइडलाइंस। दोस्तों, jharkhand में पंचायत चुनाव को लेकर गाइडलाइंस जारी कर दी गई है। इस गाइडलाइंस के अनुसार वर्तमान मुखिया को बिना लेखा जोखा दिए दोबारा चुनाव लड़ने पर रोक रहेगी। ग्रामीण विकास विभाग की ओर से अधिसूचना जारी हुई है, जिसमें वर्तमान मुखिया को दोबारा चुनाव लड़ने को लेकर कई गाइडलाइंस जारी किए गए हैं। आपको बता दें कि jharkhand में मई जून माह में पंचायत चुनाव होने की संभावना है। पंचायत चुनाव को लेकर राज्य में सुगबुगाहट भी तेज होने लगी है। खबर है, एक मार्च यानी आज से चलेगी कई स्पेशल ट्रेनें। दोस्तों, इंडियन रेलवे ने घोषणा की है कि होली से पहले एक मार्च से कई ट्रेनों का संचालन शुरू करेगा। इन स्पेशल ट्रेनों के चलने से सबसे अधिक राहत उत्तर प्रदेश और बिहार के यात्रियों को मिलेगी। इसके अलावा पश्चिम रेलवे ने विभिन्न रूट्स पर 11 जोड़ी यानी 22 नई स्पेशल ट्रेनें चलाने का फैसला किया है। खबर है, मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में अब होगा 40% ऑब्जेक्टिव प्रश्न। दोस्तों, जैक अध्यक्ष अरविंद प्रसाद सिंह ने बताया कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर लगातार जैक की ओर से तैयारियां की जा रही हैं। उन्होंने परीक्षा की तैयारियों को लेकर विद्यार्थियों को कई जानकारी दी और बताया कि 40% प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, वहीं 60% सब्जेक्टिव होगा। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षाएं ली जाएंगी। ऐसे ही और भी कई जानकारियां दी गई। खबर है, jharkhand के 24 जिले के लिए होगी रांची में सेना की बहाली। दोस्तों, jharkhand के सभी जिलों के लिए राजधानी रांची में सेना बहाली होने वाली है। रांची के मोराबादी मैदान में 10 मार्च 2021 से सेना बहाली का आयोजन किया जा रहा है। जी हां, इसमें राज्य के 24 जिले के योग्य पुरुष उम्मीदवार भाग ले सकते हैं। jharkhand के सभी जिलों के लिए राजधानी रांची में सेना की बहाली होगी। रांची के मोराबादी मैदान में आगामी 10 मार्च 2021 को इसका आयोजन होने वाला है। बहाली के दौरान जो अभ्यर्थी उत्तीर्ण होंगे वो मेडिकल टेस्ट एवं लिखित परीक्षा में भाग ले पाएंगे। आपको बता दें कि अभ्यर्थियों को सभी मूल दस्तावेज एवं एडमिट कार्ड लाना अनिवार्य होगा। खबर है, jharkhand वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने किया ट्वीट, कहा केंद्र में भाजपा के राज में देश बदहाल है और युवा बेरोजगार, किसानों पर बढ़ता जा रहा है भाजपा का अत्याचार। जी हां, उन्होंने कहा भाजपा सरकार की नाकाम व्यवस्था के खिलाफ आवाज बुलंद करने के लिए कांग्रेस सोशल मीडिया से जुड़िए।
खबर है, jharkhand के हाई स्कूलों में वरीयतम स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक बनेंगे हेडमास्टर। दोस्तों, jharkhand के हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक के पद खाली होने पर वरीयतम स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों को ही अब प्रधानाध्यापक का प्रभार मिलेगा। विशेष परिस्थिति में ही अन्य को प्रभार दिया जा सकेगा। प्रधानाध्यापक का प्रभार उन शिक्षकों को ही दिया जाएगा जिनके पास न्यूनतम पाँच साल कार्य करने का अनुभव हो। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पहली बार हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक के पद रिक्त रहने पर प्रभार में दूसरे शिक्षकों को प्रधानाध्यापक बनाने के लिए मापदंड तय किया है। खबर है, इन दो राज्यों से jharkhand आने वाले यात्रियों की होगी कोरोना जांच। दोस्तों, स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने रांची, धनबाद, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम व पूर्वी सिंहभूम जिलों के उपायुक्तों को पत्र लिखकर संबंधित रेलवे स्टेशनों पर टूनेट मशीन से यात्रियों की कोरोना की जांच करने का आदेश दिया है। इसके अलावा बिरसा मुंडा एयरपोर्ट अथॉरिटी को भी केरल और महाराष्ट्र से आने वाले यात्रियों पर नजर रखने को कहा गया है। खबर है, आज से खुल जाएंगे राजधानी रांची में पार्क। दोस्तों, सरकार ने कोविड 19 गाइडलाइन का पालन करते हुए शहर के पार्कों को एक मार्च से खोलने का आदेश दिया है। जी आपको बता दें कि आज से सभी पार्क खुल जाएंगे। कोरोना की वजह से पिछले वर्ष मार्च में हुए लॉकडाउन के समय से पार्कों में ताला लगा था। इस वजह से लोगों को मनोरंजन के लिए कोई जगह नहीं मिल रही थी। आपको बता दें कि अब सरकार के आदेश के बाद पार्क संचालक सभी पार्कों की साफ सफाई कराने में जुटे हुए हैं। खबर है, सदन बाधित होने पर सरयू राय ने ट्वीट कर दिए सुझाव। दोस्तों, jharkhand के पूर्व मंत्री सरयू राय ने विधानसभा सत्र के दौरान नेताओं द्वारा सदन के बाधित किए जाने पर कहा है कि यह समय जनता के लिए होता है। प्रश्न काल के बाधित होने पर जन समस्याएं सदन में नहीं उठ पाती हैं। उन्होंने इसे, इसके लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को सुझाव देते हुए कहा है कि प्रश्नकाल का समय बढ़ाया जाए। जी आपको बता दें कि अभी jharkhand विधानसभा का सत्र, बजट सत्र चल रहा है। खबर है, किसान क्रेडिट कार्ड बनाना हुआ और आसान, पंद्रह दिनों में आ जाएगा आपके पास। दोस्तों, किसान क्रेडिट कार्ड से किसानों को खेती के लिए सस्ती दर पर लोन मिल रहा है। इसके तहत अब एक दशमलव आठ दो करोड़ किसानों को क्रेडिट कार्ड जारी किया जा चु-, किया जा चुका है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने ट्विटर पर बताया कि पीएम नरेंद्र modi द्वारा किसान क्रेडिट कार्ड अभियान की शुरुआत हुई, किए हुए एक साल पूरा हो गया है। पिछले साल उनतीस फरवरी को उन्होंने ज्यादा से ज्यादा किसानों को क्रेडिट कार्ड देने के लिए इस अभियान को शुरू किया था। उन्होंने बताया कि किसान क्रेडिट कार्ड महज पंद्रह दिन में ही मिल जा रही है।
खबर है, रेल यात्रियों के लिए बड़ी खुशखबरी, अब दोबारा मोबाइल ऐप के ज़रिए बुक कर सकेंगे जनरल टिकट। दोस्तों, भारतीय रेलवे ने यात्रियों को सुविधा देते हुए अपने यूटीएस और मोबाइल ऐप पर अनारक्षित यानी जनरल टिकट की बुकिंग एक बार फिर शुरू कर दी है। जी हाँ, अब भारतीय रेलवे में सफर कर, करने वाले लोग मोबाइल ऐप से जनरल टिकट बुक कर सकेंगे। हालाँकि अभी यह सुविधा दक्षिण रेलवे में ही शुरू की गई है, जल्द ही इसे सभी जोन में शुरू कर दिया जाएगा। खबर है, फेसबुक ने छोटे कारोबारियों को दिया तोहफा, जून तक नहीं लेगा ये फीस। दोस्तों, कोविड 19 महामारी से हुए नुकसान से उबरने में छोटे व्यवसायों की मदद करने के प्रयास में फेसबुक ने अपने चेकआउट ऑन शॉप्स के फीचर के साथ जून 2021 तक लेन देन करने वाले छोटे व्यवसायों के लिए फीस माफ करने की घोषणा की है। फेसबुक ने यह पहले ही कह दिया है कि कम से कम अगस्त तक छोटे व्यवसायों से भुगतान किए जाने वाले ऑनलाइन कार्यक्रम के लिए उनकी तरफ से कोई फीस नहीं दिया जाएगा। कंपनी ने एक बयान में कहा है कि यह एक मुश्किल वक्त है क्योंकि छोटे व्यवसायी अपनी जिंदगी के कठिन और दौर से गुजर रहे हैं। खबर है, पेट्रोलियम सचिव ने कहा, दो साल में एक करोड़ से अधिक निशुल्क एलपीजी कनेक्शन देने का लक्ष्य। दोस्तों, सरकार ने अगले दो साल में एक करोड़ से अधिक निशुल्क एलपीजी कनेक्शन देने तथा लोगों को रसोई गैस की आसान पहुँच मुहैया कराने की योजना तैयार की है। इस योजना में देश में एक सौ प्रतिशत लोगों तक स्वच्छ ईंधन पहुँचाने का लक्ष्य पाने के लिए तैयार की गई है। पेट्रोलियम सचिव तरुण कपूर ने पीटीआई भाषा से कहा कि कम से कम पहचान दस्तावेजों के साथ और बिना स्थानीय निवास प्रमाण के कनेक्शन देने की योजना तैयार है। इसके अलावा उपभोक्ताओं को जल्द ही केवल एक वितरक से बंधे होने के बजाय अपने पड़ोस के तीन डीलरों से एक रिफिल सिलेंडर प्राप्त करने का विकल्प मिलेगा। खबर है, jharkhand के क्रिकेट प्रेमियों के लिए बड़ी खुशखबरी, बोकारो में बनेगा इंटरनेशनल स्टेडियम। दोस्तों, बोकारो में क्रिकेट स्टेडियम के लिए जमीन मिल गई है। jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के प्रतिनिधियों ने शनिवार को स्टील ऑथोरिटी ऑफ इंडिया की इस्पात कंपनी बोकारो स्टील लिमिटेड के उच्चाधिकारियों के साथ लंबी बैठक की। सेल प्रबंधन ने मार्च तक 20 एकड़ जमीन स्थानांतरित करने का भरोसा दिया। जेएससीए को जमीन का प्रचलित बाजार मूल्य के मुताबिक शुल्क देना होगा। स्टेडियम ने नाम, जी हाँ, स्टेडियम के नाम में सेल का नाम जुड़ा रहेगा। राष्ट्रीय अथवा अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मैच देखने के लिए बोकारो के लोगों को प्राथमिकता देनी होगी। खबर है, बिना फास्टैग वाले वाहनों के अटक जाएँगे काम, मार्च में जारी हो सकती है अधिसूचना। दोस्तों, प्राइवेट व्यावसायिक वाहनों के आरसी, बीमा, फिटनेस परमिट जैसे जरूरी दस्तावेजों की सूची में जल्दी फास्टैग शामिल होने जा रहा है। पुराने वाहनों के दस्तावेजों का नवीनीकरण बगैर फास्टैग के नहीं हो सकेगा। यह योजना आने वाले एक अप्रैल से लागू होने की संभावना है। सरकार ने नए वाहनों के लिए इसे पहले ही अनिवार्य बना दिया है। 15 फरवरी से देश भर के सभी 770 टोल प्लाजा पर बिना फास्टैग वाहनों से दोगुने टैक्स की वसूली शुरू हो गई है। इस व्यवस्था में दो पहिया वाहनों को छूट है।
खबर है, एक मार्च से होगा गैस सिलेंडर के भाव में बदलाव। दोस्तों, सरकारी तेल कंपनियां महीने की पहली तारीख को गैस सिलेंडर के दामों की समीक्षा करती हैं, तो ऐसे में एक मार्च को गैस सिलेंडर के भाव में बदलाव हो सकता है। हालांकि फरवरी महीने में कंपनियां तीन बार सिलेंडर के दाम बढ़ा चुकी हैं। खबर है, घट सकती है पेट्रोल की कीमतें, सरकार ने दिए ये संकेत। दोस्तों, केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री ने एक राहत भरा संकेत दिया है। उन्होंने कहा है कि अप्रैल 2021 से पेट्रोल के दाम घटने की संभावना है। जी हाँ, उन्होंने कहा डीजल, पेट्रोल और गैस की कीमतों में कमी कब आएगी, कोई भी इसका अनुमान नहीं लगा सकता है, लेकिन गैस, डीजल और पेट्रोल की कीमतें मार्च या अप्रैल तक कम हो सकती है। इस महीने ईंधन की कीमतों में बहुत उछाल आया है। तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल की कीमतें 16 गुना बढ़ा दी हैं। खबर है, जल्द शुरू होगी स्टैंडर्ड एक्सीडेंट पॉलिसी की बिक्री, मिलेगा एक करोड़ रुपए तक का बीमा। बीमा नियामक इरडा ने इंश्योरेंस सेक्टर में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया है। बीमा नियामक ने सभी जनरल और हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियों को 1 अप्रैल 2021 से स्टैंडर्ड पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी बेचने का निर्देश दिया है। इस स्टैंडर्ड पर्सनल एक्सीडेंट कवर का नाम है सरल सुरक्षा बीमा। इरडा के निर्देश के मुताबिक इंश्योरेंस कंपनियां इसके तहत एक करोड़ रुपए तक का बीमा उपलब्ध कराएंगी। इस पॉलिसी के तहत बीमा की न्यूनतम रकम ढाई लाख रुपए होगी।